और वहां पे पता लगता है Secret Service को कि एक बंदा है जिसके पास असॉल्ट राइफल है, यानी कि ए के फोर्टी सेवन है, और जिसको लग रहा है कि Donald Trump आ जाएगा नवंबर में, हमारी पूरी की पूरी सप्लाई लाइन वो चोक कर देगा, युद्ध खत्म कर देगा, हमारे पैसे बनना बंद हो जाएंगे। वही लोग चाहते हैं उसको निपटाएं। और प्रेसिडेंशियल होपफुल्स का assassination भी हो चुका है अमेरिका में। कुछ बच गए, कुछ खत्म हो गए, लेकिन ये अमेरिका के लिए कोई नई बात नहीं है, ये काम कई बार अमेरिका में हो चुका है पहले। आपने एक ऐसी शर्त लगा दी भारत के सामने जो कि आपको पता है कि भारत नहीं मान सकता। आपने जानबूझ के, आपको क्या मतलब है कि भारत कंडेम करे ना करे। आज की तारीख में भी जो पाकिस्तानी और अफगान हैं वो कहते हैं कि अमेरिकन धोखेबाज हैं। जब जंग की बात थी, जब खून बहाने की बात थी, तो उन्होंने पैसा बहाया। जब हमने बोला कि एक स्कूल बना दो, एक अस्पताल बना दो, उन्होंने बोला कौन सा स्कूल, कौन सा अस्पताल। लोग कहते हैं कि जो वेपन्स मैन्युफैक्चरर हैं, आर्म्स लॉबी है, उनके जो शेयर ट्रेड कर रहे हैं थ्री थाउजेंड परसेंट जंप हुआ उनमें। ऐसी बहुत सारी ताकतें हैं दोस्तों जो नहीं चाहती हैं लड़ाई रुके, और ये ताकतें इंश्योर करेंगी वन हंड्रेड परसेंट कि किसी तरीके से Trump को आगे से हटा दिया जाए। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं major Gaurav Arya और आप देख रहे हैं the Chanakya dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों, इसके पहले कि मैं वीडियो शुरू करूं, आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। The Chanakya dialogues Hindi पहुंच गया है थ्री मिलियन सब्सक्राइबर्स पर। यह बहुत बड़ा अचीवमेंट है हमारे लिए और मैं बताता हूं क्यों। ये चैनल अगर एंटरटेनमेंट का होता, फिल्मों का होता, खाने पीने का होता, तो थ्री मिलियन वैसे चैनल्स के लिए कोई खास बड़ी बात नहीं है। लेकिन हम लोग क्योंकि सिर्फ डील करते हैं जियोपॉलिटिक्स, फॉरेन अफेयर्स और नेशनल सिक्योरिटी में, और ये एक बड़ी नीश ऑडियंस है। हमारा कंटेंट सब लोग देखते भी नहीं है और सब लोगों को समझ में भी नहीं आता। Let's be very honest about it, ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड मामला है जियोपॉलिटिक्स का। अगर तीन मिलियन लोग हम लोगों को देख रहे हैं तो हम लोग कुछ नहीं कर सकते, सिर्फ हाथ जोड़ के आप सबको धन्यवाद कहते हैं। Thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद आपके आशीर्वाद का, आपके प्यार का और आपके सपोर्ट का। कौन मारना चाह रहा है Trump को? आज का एक बड़ा सवाल है कि कौन मारना चाह रहा है Donald Trump को। कुछ महीने पहले Donald Trump के ऊपर बटलर में, एक शहर बटलर, वहां पे एआर राइफल से Trump को शूट करा गया और उसकी किस्मत है यार बंदे की, वो बच गया, उसने अपना मुंह फेर लिया और गोली लगी उसके कान पे। अगर उसका मुंह फेरना, अपना मुंह टर्न करना, अगर स्प्लिट सेकंड की देरी हो जाती तो यहां पे लगती डायरेक्टली जबड़े के अंदर और पूरा सर लेके चली जाती गोली।
तो कान तो फिर भी ऐसे लूज चीजें हैं ना, तो इसमें अगर गोली लगी भी तो कान का कुछ एरिया ग्रेज करके निकल गई। अगर गोली टच में आती किसी हार्ड चीज के साथ तो फिर वो फाड़ के आगे निकल जाती है। अच्छी किस्मत है। अभी फिर गोल्फ कोर्स में Donald Trump, राइट, अपने रेजिडेंस से कुछ, और उन्हीं का गोल्फ कोर्स, वहां पे Donald Trump गोल्फ खेलने के लिए आते हैं और वहां पे पता लगता है Secret Service को कि एक बंदा है जिसके पास असॉल्ट राइफल है, यानी कि ए के फोर्टी सेवन है। वो उसको देखते हैं, पांच गोलियां उसके ऊपर फायर करते हैं, बंदा फेंकता है अपनी राइफल और भाग जाता है। उसके पास टेलीस्कोप भी होता है, गोप्रो कैमरा, यानी टेलीस्कोप इसलिए कि वो आराम से एम करे और जब एम करे तो गोली वहीं पे लगे। Wanting to use an AK rifle like a sniper rifle, मैं एक उदाहरण के लिए आपको समझाने के लिए, और गोप्रो का के लिए कि रिकॉर्ड करके फिर वो इंटरनेट पे डाले। Elon Musk ये जानना चाहते हैं कि यार Kamala Harris को तो कोई मारना नहीं चाह रहा, Joe Biden को कोई नहीं मारना चाह रहा, ये Trump को क्यों मारना चाह रहे हैं लोग? अच्छा, मारा किसने भी? मारने की कोशिश या assassination attempt FBI कह रही है। ryan routh है, ryan routh यूक्रेन के लिए लोगों को बढ़ावा दे रहा है कि यूक्रेन के लिए आओ और लड़ो, और वो कह रहे हैं कि कई जगह से मैं लोग इकट्ठा कर रहा हूं कि यूक्रेन में जाके रूस के खिलाफ लड़ें। ये तो हो गया फैक्ट्स ऑफ द केस, ये आपको मीडिया ने भी बता दिया है और मैं आपको कोई नई बात नहीं बता रहा, लेकिन नई बात अब बताऊंगा। दोस्तों, who wants Donald Trump dead? कौन चाहता है कि Donald Trump को खत्म कर दिया जाए? वो कौन सी ताकतें हैं, जरा इसके ऊपर आज एनालिसिस करते हैं। सबसे बड़ी चीज है Donald Trump का ये स्टेटमेंट कि अगर मैं राष्ट्रपति बन गया तो मैं 24 घंटे के अंदर यूक्रेन और रशिया की जंग को, युद्ध को खत्म कर दूंगा, 24 घंटे के अंदर। अब दोस्तों, जिस युद्ध में अरबों दर अरबों दर अरबों डॉलर खर्च हो रहे हों, hundreds of billions of dollars aid में, वेपन्स में, यानी कि उस युद्ध में मासूम लोग तो मर रहे हैं, जो बेगुनाह हैं वो तो मर रहे हैं, हर युद्ध में मरते हैं। इस युद्ध में स्पेशल क्या है? इस युद्ध में कुछ स्पेशल नहीं है दोस्तों। इस युद्ध में वही स्पेशल है जो हर एक युद्ध में होता है कि किसी ना किसी का फायदा है, और फायदा किसका है, यह बात है। This is the point. जिसका फायदा है और जिसको लग रहा है कि Donald Trump आ जाएगा नवंबर में, हमारी पूरी की पूरी सप्लाई लाइन वो चोक कर देगा, युद्ध खत्म कर देगा, हमारे पैसे बनना बंद हो जाएंगे, वही लोग चाहते हैं उसको निपटाएं। आज उसी के ऊपर डिस्कशन है दोस्तों। ये दूसरी बार बच गया है Donald Trump, दूसरी बार, राइट। अब एक बात सोचिए कि अगर क्या ऐसा कोई बंदा है जो वेट कर रहा है कि हां ठीक है, जो बटलर में हुआ था अटैक Donald Trump में, जो कान पे गोली लगी थी, ये जो उसके गोल्फ कोर्स में ए के फोर्टी सेवन लेके बंदा बैठा था, ये Donald Trump बच गया, क्या Donald Trump के पीछे और लोग पड़े हैं जो तीसरी, चौथी, पांचवी बार अटेम्प्ट करेंगे कि किसी भी सूरत में इस बंदे को तो रोकना है यार। You have to stop this guy from becoming president, क्योंकि अगर ये बन गया तो बहुत बड़ा कलेश कर देगा ये, हमें नुकसान हो जाएगा। और ये कोई नई बात नहीं है, पास्ट में अमेरिका में ऐसा हो चुका है दोस्तों। अमेरिकन प्रेसिडेंट्स और प्रेसिडेंशियल होपफुल्स का assassination भी हो चुका है अमेरिका में। कुछ बच गए, कुछ खत्म हो गए, लेकिन ये अमेरिका के लिए कोई नई बात नहीं है, ये काम कई बार अमेरिका में हो चुका है पहले। अब मैं मुद्दे पे आता हूं, कितना पैसा खर्च हो रहा है यूक्रेन के ऊपर, सोचने की यह बात है। Every month billions of dollars America ने 100 अरब से ज्यादा दे दिए हैं। सीआईए की रिपोर्ट आई है जिसको सेमर हर्ष, सेमर हर्ष एक जर्नलिस्ट हैं और मुझे लगता है कि फॉरेन अफेयर्स और जियोपॉलिटिक्स में सेमर हर्ष से जर्नलिज्म में शायद उससे बड़ा नाम ना हो। ये उसका आर्टिकल देखिए साहब। सेमर हर्ष कहता है कि zelenskyy, zelenskyy करप्ट आदमी है, जो पैसे उसको दिए थे रूस के खिलाफ लड़ने के लिए, वो zelenskyy ने अब्रॉड जाके, विदेशों में जाके उसके और उसके मंत्रियों ने वो पैसे खा गया है और hundreds of millions of dollars उन्होंने साइफन ऑफ कर दिए। और ये रिपोर्ट सीआईए की है। Seymour Hersh is quoting CIA. CIA क्या है? सीआईए अमेरिका का खुफिया इदारा है, जैसे भारत का रिसर्च एंड एनालिसिस विंग है, वैसे ही अमेरिका का सीआईए है। और अमेरिकन सीआईए कहता है कि zelenskyy करप्ट है। तो दोस्तों, इसको रोकना, Trump को रोकना इनके लिए बहुत एक मजबूरी बन गई है। अब यहां पे दो अलग-अलग चीजें हैं दोस्तों, ये मुख्तलिफ चीजें हैं, राइट। जब मोदी जी गए putin के पास और बात करने के लिए अमन और शांति की, तो putin ने मोदी जी को यह बोला कि मोदी जी आप प्लान लेकर आइए, आप प्लान लेकर आइए, कोई बात नहीं, अगर हमें समझ में आए तो हम अमल करेंगे, हमारी तरफ से डन है। और वो प्लान दोस्तों भारत के national security adviser Ajit Doval गए थे और डोभाल साहब ने वही प्लान प्रेजेंट करा था putin को। फिर मोदी जी गए उसके बाद एक डेढ़ महीने के बाद zelenskyy से मिलने के लिए, और zelenskyy के तेवर कुछ अलग थे, zelenskyy के तेवर बिल्कुल अलग थे। zelenskyy पीस चाहता ही नहीं है, और यह बड़ी अजीब सी बात है। इन्वेड करा रशिया ने, अटैक की शुरुआत रशिया ने करी, zelenskyy को बोलना चाहिए कि हां भाई आप मेरे इलाके से निकलो, आप यहां से भगाओ रशिया को, और मैं पीस चाहता हूं, मैं अमन शांति चाहता हूं, लेकिन मैं अपनी जमीन का एक इंच भी नहीं दूंगा रूस को, इनको बोलो निकले, यह बोलना चाहिए था। नहीं, zelenskyy ने कई शर्तें मोदी जी के सामने रख दी और zelenskyy ने सबसे बड़ी शर्त यह रखी है कि साहब सबसे पहले इंडिया कंडेम करे रशिया को, इंडिया साइन करे। एक, एक, एक मुल्कों की फहरिस्त है, एक लंबी लिस्ट है जिसमें लोगों ने बोला है कि putin बहुत बुरा आदमी है, putin क्रिमिनल है, रशिया क्रिमिनल एंटरप्राइज है, फलाना ढिमका, 50 चीजों पे आप साइन करो, जब आप साइन करोगे तब हम आपकी बात मानेंगे। मोदी जी ने बोला सुनो, ऐसा है कि मेरी आपसे भी बातचीत है, putin से भी बातचीत है, आप लोग भारत में आइए, आमने सामने बैठिए और अपने मसले सॉल्व। नहीं, सबसे पहले आप कंडेम, देखिए आपने एक ऐसी शर्त लगा दी भारत के सामने जो कि आपको पता है कि भारत नहीं मान सकता। आपने जानबूझ के, आपको क्या मतलब है कि भारत कंडेम करे ना करे, आपको क्या लेना देना भारत कंडेम ना करे या कर भी दे उसको, उससे आपको क्या फायदा है? आप यहां पे, मैं zelenskyy को बोल रहा हूं दोस्तों, zelenskyy नहीं चाहता युद्ध खत्म हो, और zelenskyy क्यों नहीं चाहता युद्ध खत्म हो यह हमें जानने की जरूरत है। zelenskyy इसलिए नहीं चाहता युद्ध खत्म हो क्योंकि जब लड़ाई खत्म हो जाएगी, राइट, तो अमेरिकन्स अपने रंग दिखाएंगे, और zelenskyy को यह बात पता है। आपको पता है अफगानिस्तान में क्या हुआ? अफगानिस्तान में 1979 और 89 के बीच में अमेरिकन्स ने एक अरब डॉलर से ज्यादा पैसे डाल दिए कोवर्ट वॉर में। पूरे अफगानिस्तान को उन्होंने मैदान जंग बना दिया। हजारों दर हजारों अफगान मर गए, हजारों रशियन मर गए, राइट। उसके बाद एक दिन 1989 में रशियंस ने बोला टाटा हम जा रहे हैं, वो चले गए। और जैसे ही वो गए अमेरिकन ने बोला यार ये तो बहुत अच्छी बात है, और अमेरिकन ने नल बंद कर दिया। आज की तारीख में भी जो पाकिस्तानी और अफगान हैं वो कहते हैं कि अमेरिकन धोखेबाज हैं। जब जंग की बात थी, जब खून बहाने की बात थी तो उन्होंने पैसा बहाया। जब हमने बोला कि एक स्कूल बना दो, एक अस्पताल बना दो, उन्होंने बोला कौन सा स्कूल, कौन सा अस्पताल, हमारे मुल्क को पूरा तबाह कर दिया। ये अमेरिका का रहा है मैटर। और फिर से जब अमेरिका आया 20 साल के बाद दोस्तों, फिर से अमेरिका 20 साल के बाद आया 9/11 के बाद, फिर अमेरिका ने वही काम करा। दो ट्रिलियन डॉलर खर्च करे अमेरिका ने अफगानिस्तान में, दो ट्रिलियन यानी कि दो खरब डॉलर। भाई साहब दो खरब डॉलर अगर ईमानदारी से अमेरिका खर्च करता तो पूरा अफगानिस्तान दुबई बन जाता, सिंगापुर बन जाता। वो पैसे गए कहां? बहुत कम, बहुत थोड़े पैसे गए अफगानों के पास। उनकी सड़कें, उनका पानी, उनके स्कूल, बहुत थोड़े पैसे। पिचानबे प्रतिशत पैसा जो गया दोस्तों वो वापस अमेरिकन डिफेंस मैन्युफैक्चरर्स की जेब में गया। यानी कि वो पैसा आया काबुल से, काबुल से उसने यू टर्न मारा और सीधा पहुंचा वॉल स्ट्रीट। ठक। लोग कहते हैं कि जो वेपन्स मैन्युफैक्चरर हैं, आर्म्स लॉबी है, उनके जो शेयर ट्रेड कर रहे हैं 3000% जंप हुआ उनमें, 3000% जंप हुआ शेयर्स के प्राइस में। Can you imagine? लोगों ने खूब पैसा पीटा। अब दोस्तों फिर से मौका आ रहा है उन्हीं लॉबीज का पैसे कमाने का। मोटा पैसा कमाएंगे ये लोग। ये चाहते हैं कि ये लड़ाई चलती रहे। वहां से और कौन चाहता है लड़ाई चलती रहे? चाइना। क्योंकि चाइना को एक बात पता है कि अगर अमेरिका और अगर नेटो कंट्रीज Russia Ukraine की लड़ाई से फ्री हो गए तो फिर ये चाइना की ओर देखेंगे और बोलेंगे चाइना को अच्छा बेटा तू बहुत उछल रहा था, अब तू आ जा वापस। ये नहीं चाहते ये चीज हो। They don't want the war to stop. ऐसी बहुत सारी ताकतें हैं दोस्तों जो नहीं चाहती हैं लड़ाई रुके, और ये ताकतें इंश्योर करेंगी 100% कि किसी तरीके से Trump को आगे से हटा दिया जाए। आपको क्या लगता है Kamala harris अगर राष्ट्रपति बनती है अमेरिका की, तो क्या वो लड़ाई रोकेगी? बिल्कुल नहीं। Kamala harris फिर साइन करेगी, कांग्रेस में जाएगी, कांग्रेस को कन्विंस करेगी पचास अरब डॉलर और दो, और ये पैसा जाता रहेगा यूक्रेन, जाता रहेगा यूक्रेन, ये लड़ाई चलती रहेगी, चलती रहेगी, पांच साल तक और चलती रहेगी। और यही ये लोग चाहते हैं, और Trump चाहता है कि लड़ाई रुक जाए। मेरे Trump से बड़े इख्तलाफात हैं, I don't agree with Trump, ना मुझे वो ज्यादा पसंद है बंदा, लेकिन वो लड़ाई खत्म करने की बात कर रहा है। जो एब्राहम अकॉर्ड्स थे वो Trump ने साइन करवाए थे। एब्राहम अकॉर्ड्स क्या थे? एब्राहम अकॉर्ड्स ये थे कि मुसलमान, यहूदी और ईसाई एक साथ प्यार मोहब्बत से अमन से क्यों नहीं रह सकते? साइन करो, ना तुम इसके ऊपर हमला करोगे ना तुम इसके ऊपर हमला करोगे, साइन करो। Trump ने साइन करवाया, इजराइल ने साइन करा, मुस्लिम देशों ने साइन करा, अमेरिका ने साइन करा, क्लियर हो गया मामला। और उसको तोड़ने के लिए हुआ सेवेंथ ऑफ अक्टूबर का अटैक हमास का इजराइल के ऊपर, manufactured by Iran, manufactured by China, manufactured by I don't know who. तो दोस्तों लड़ाई जब होती है ना, किसी ना किसी का फायदा होता है, किसी ना किसी का फायदा होता है। और यहां पे जिन लोगों का नुकसान दिख रहा है, जिन लोगों को अपना सामने कि भाई Trump आ जाएगा, हमारा फाइनेंशियल नुकसान हो जाएगा, हमारे रसूख में कमी आ जाएगी, वो कह रहे हैं निपटा उसको। ये पूरी की पूरी स्टोरी है। और मुझे ऐसा लगता है, और भगवान करे कि मैं गलत हूं यार, मैं चाहता हूं कि मैं गलत हूं इस बार। मैं मैं आपको एक, एक, एक चीज बता रहा हूं कि फ्यूचर में क्या हो सकता है, और मैं ये भी चाहता हूं कि मैं गलत हो जाऊं, पर मुझे लगता है कि एक बार और Trump के ऊपर जानलेवा हमला लोग करने की कोशिश करेंगे। ये जो ताकतें हैं, ये ऐसे आदमी को लिया जो अटपटी बात कर रहा है, अब इसको जेल में डालेंगे, जेल में डालेंगे, इससे पूछताछ होगी, police investigation agency, secret service, हाँ भाई ये अजीब अजीब सी बातें करेगा कि मुझे यूक्रेन फाइटर भेजने, लोग कहेंगे पागल है ये। मैं आपको बता रहा हूं पागल है, वो पागल है। पहले वाले को तो मार दिया इन लोगों ने, अब उससे पूछताछ भी नहीं हो सकती। तो वो ट्रेल कोल्ड हो गई और उसके बारे में कोई खबर भी नहीं आ रही मीडिया में। जो पहली बार बटलर में Trump के ऊपर गोली लगी थी, जो कान पे लगी थी उसके, उसके बारे में बात कहां हो रही है? वो मैटर ठंडा हो गया, वो ठंडे बस्ते में गया। अब ये दूसरा मैटर है, ये बंदा भाग गया, इसको पकड़ लिया, ये अजीब गरीब बातें कर रहा है। अब लोग बोल देंगे पागल है, कोई ना कोई लॉयर आ जाएगा, वकील आ जाएगा, बोलेगा ये तो मेंटल इलनेस है, इसको इसको छोड़ो। फिर तीसरी बार कोशिश करेंगे लोग Trump के ऊपर। मुझे ऐसा डर है और भगवान करे मैं गलत हूं। तो दोस्तों ये थी आज का छोटा सा एनालिसिस पीस था आप लोगों को ये बताने के लिए कि वो ताकतें जो नहीं चाहती रूस और यूक्रेन की लड़ाई खत्म हो, और आप आप रूखे एटीट्यूड से देख सकते हैं zelenskyy के, जब मोदी जी गए थे उसके पास ये बोलने के लिए कि भाई लड़ाई वड़ाई खत्म करो यार, आप लोग भारत आ जाओ, आप भारत आ जाओ, व्लादिमीर putin भी मेरा दोस्त है, तुम भी मेरे दोस्त हो, तुम आमने सामने बैठो, भारत की भूमि पे आओ और मैं इंश्योर करूंगा कि तुम लोग आपस में बात करके खत्म कर दो ये लड़ाई। नहीं, भाई साहब, जब अरबों डॉलर हर महीने जेब में आ रहे हो ना लड़ाई करने के लिए, तो शांति किस बेवकूफ को चाहिए यार। और यही सारा का सारा गेम चल रहा है। अब दोस्तों झट से क्वेश्चन एंड आंसर्स लेते हैं। दोस्तों जो पहला कमेंट है कशिश अरोड़ा का कि भारत फ्रंट वाया नेपाल क्यों नहीं खोल देता दूसरी नेबरिंग कंट्रीज के लिए to get back Tibet's other region sovereignty from China. Kashish Arora ji, मैं कशिश जी आपका सवाल नहीं समझ पाया हूं कि भारत नेपाल के थ्रू फ्रंट नहीं खोल सकता और कंट्री से to get back Tibet's other regions. I am sorry, I have not been able to understand. देखिए बात यह है कि आप ये चाहती हैं कि तिब्बत की आज़ादी के लिए भारत लड़ाई लड़े चाइना के साथ, यह कहां की अकलमंदी होगी। हाँ, हमें तिब्बत को सपोर्ट करना चाहिए, तिब्बत को पूरा सपोर्ट करना चाहिए, बिल्कुल सपोर्ट करना चाहिए। पर कोई ये कह दे कि अपने फौजियों की जान खतरे में डाल दो, आप ये कह रही हैं वाया नेपाल दूसरा एक फ्रंट खोल दिया जाए, मुझे नहीं लगता यह अकलमंदी है। आपने कहा था बांग्लादेश, ये हैं क्रेजी क्रिएटर 1891, ये कहते हैं कि आपने कहा था बांग्लादेश साल के छह महीने में औकात पर आ जाएगा मालदीव जैसा, पर मालदीव के खिलाफ देश की आम जनता खिलाफ हुई थी, उसका परिणाम वश मालदीव औकात पर आया था, पर बांग्लादेश के खिलाफ ना जनता का कुछ एक्शन है ना गवर्नमेंट का। ऐसी बात नहीं है, ऐसी बात नहीं है। वहां पे अब जो जोश था, जो वलवला था, जो एक उफान था, वो बांग्लादेश में शांत हो रहा है धीरे धीरे धीरे। अलग अलग लोग अलग अलग चीज। देखिए आपको जो पता लगता है ना, वो आपको वो पता लगता है जो हमारा मीडिया, हमारा सोशल मीडिया एम्पलीफाई करता है। जैसे उदाहरण के लिए एक कोई प्रोफेसर है बांग्लादेश में, कोई एक प्रोफेसर है बांग्लादेश में जो ये बोल रहा है कि हमें पाकिस्तान के साथ मिल जाना चाहिए और पाकिस्तान के साथ हमें न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी हमें लानी चाहिए, ठीक है, भारत के खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए। अब वो हमारा मीडिया प्ले करे। कौन प्रोफेसर है यार, दो कौड़ी का आदमी नहीं है, कोई इसको जानता नहीं है। माल बेचने के लिए कुछ भी बोलोगे हवा में। न्यूक्लियर वेपन संतरे तोड़ना है। पाकिस्तान जिस दिन बांग्लादेश को दे देना, पाकिस्तान को पैरों से उल्टा टांग देगी दुनिया। पाकिस्तान को पता ही नहीं लगेगा कहां से मिसाइल गई और कहां से मिसाइल आई। तो इतनी आसानी बात, लोग कुछ भी कह देते हैं सोशल मीडिया पे, आप उसको इग्नोर करिए, कुछ नहीं हो रहा। आप सिर्फ छह महीना वेट करिए, बात मानिए मेरी, ये टेम्परेचर ऑलरेडी ठंडा होना शुरू हो गया है। ऑलरेडी वहां की केयरटेकर गवर्नमेंट बोल रही है कि भारत के साथ हमारे बड़े अच्छे संबंध हैं। ऑलरेडी वहां पे वायलेंस बहुत कम हो गया है। ऑलरेडी अब हल्ला हो रहा है कि नहीं यार अदानी तुम बिजली मत बंद करो, यहां पे अंधेरा हो। ये सारी की सारी चीजें होंगी। अभी ये भी सुनने में आ रहा है कि रेमंड्स ने अपनी फैक्ट्री वहां से हटा। अब कई सारी चीजें हैं। ये जो बांग्लादेश की तरक्की थी ना, जो लोग कह रहे थे कि बांग्लादेश मॉडल है, बहुत तरक्की कर रहा है, पाकिस्तानी मीडिया में अक्सर डिस्कस होता था कि ये बांग्लादेश की तरक्की, बांग्लादेश की तरक्की, उसमें बहुत बड़ा भारत का भी हाथ था।
और ये बांग्लादेशियों को पता है। तो अभी दूध का उफान है, आप वेट करिए, सब तह पे आ जाएंगे, अपनी सतह पे आ जाएंगे। Gautam Chila sir, US UK after denying Germany stand still sends long range missiles to Ukraine, what is the probability of World War three? ये प्रोबेबिलिटी ऑफ वर्ल्ड वॉर थ्री नहीं है, ये वर्ल्ड वॉर थ्री का टोटल जो हमारा मीडिया है ना भारत का, वो हर सवेरे शाम को कहता है कि वर्ल्ड वॉर होने वाला है। इनके बिना वर्ल्ड वॉर के टीआरपी भी नहीं आते, तो हर दूसरे दिन ये एक शवगुआ छोड़ देते हैं वर्ल्ड वॉर, कोई वर्ल्ड वॉर नहीं होने वाला। आ, ये कह रहे हैं रोल क्या है भारत का between US and Russia, would India join the war और balance between both, right? India will never join any war against anybody, ठीक है ना, भारत ज्वाइन वन नहीं करेगा war. I hope that answers your question. बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। अगर पसंद आए तो उस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। और फिर से एक बार, फिर से एक बार सारी टीम की तरफ से आपको थ्री मिलियन सब्सक्राइबर्स के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।